दूसरे चरण के चुनाव में कम मतदान से बीजेपी और कांग्रेस की टेंशन बढ़ गई है। वोटिंग परसेंट जो कम आ रहा है उसका आंकलन सटीकता के साथ नहीं हो पा रहा है, जो एक मुख्य वजह है। बीजेपी चार सौ पार की बात कर रही है, अगर मतदान प्रतिशत कम जा रहा है तो चार सौ पार कैसे होगा। वहीं कांग्रेस की टेंशन ये है कि कांग्रेस कैसे सत्ता में आएगी। News World India देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। दूसरे चरण के चुनाव में कम मतदान से बीजेपी और कांग्रेस की टेंशन बढ़ गई है। देखिए, कल दूसरे चरण का मतदान हुआ, इससे पहले पहले चरण का मतदान उन्नीस अप्रैल को हो चुका है। लेकिन टेंशन वाली बात यह है कि दोनों ही मतदान में वोटिंग परसेंट जो है वो काफी ज्यादा कम हुआ है, जिसकी वजह से बीजेपी और दूसरे दल यानी कि कांग्रेस की मैं बात कर लूं तो इनकी टेंशन लगातार बढ़ रही है। अगर बात की जाए बीजेपी की तो बीजेपी चार सौ पार की बात कर रही है, अगर मतदान प्रतिशत कम जा रहा है तो चार सौ पार कैसे होगा। वहीं कांग्रेस की टेंशन ये है कि कांग्रेस कैसे सत्ता में आएगी। मतदान प्रतिशत कम होना किस ओर इशारा कर रहा है, ये महत्वपूर्ण है। प्रदेश की छह संसदीय सीटों पर शुक्रवार छब्बीस अप्रैल को तकरीबन साठ प्रतिशत मतदान हुआ। इसके अलावा जो साल दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव के मुकाबले आठ फीसदी कम है। होशंगाबाद में सबसे ज्यादा अड़सठ फीसदी वोटिंग हुई, जबकि रीवा में अड़तालीस फीसदी वोट पड़े। ये बात कर रही हूं मैं मध्य प्रदेश की। इसके अलावा राजधानी भोपाल के राजनीतिक गलियों में चर्चा है कि कम मतदान को लेकर मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव भी चिंतित हैं। उन्होंने शुक्रवार को दूसरे चरण की वोटिंग खत्म होने के तुरंत बाद समीक्षा की। कम वोटिंग से अमित शाह भी चिंतित नजर आ रहे हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में भी कम मतदान हुआ है, बिहार में भी कम मतदान हुआ। ओवरऑल अगर हम देखें तो दूसरे चरण में भी मतदान प्रतिशत कम रहा है पिछले चुनावों के मुकाबले। कहा जा रहा है कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भी कम वोटिंग को लेकर राज्य नेतृत्व से नाराजगी जताई है। मंत्री और विधायकों को चेतावनी देने की बात तक कही जा रही है। खबरों की माने तो अमित शाह ने मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव से साफ कहा है कि जिन मंत्रियों के इलाकों में पार्टी का प्रदर्शन बेहतर नहीं होगा उन्हें अपना पद गंवाना पड़ेगा। जी हां, अगर मैं बात करूं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की तो मध्य प्रदेश में नए नए ये मुख्यमंत्री बने हैं, बड़ी जिम्मेदारी है, तो कहीं ना कहीं चिंता भी बड़ी होती हुई नजर आ रही है। देखिए, शुक्रवार को प्रदेश की छह संसदीय सीटों खजुराहो, रीवा, होशंगाबाद, टीकमगढ़, सतना और दमोह में लगभग साठ प्रतिशत मतदान हुआ। बारह हजार आठ सौ अट्ठाईस मतदान केंद्रों पर एक करोड़ ग्यारह लाख बासठ हजार से ज्यादा मतदाताओं को मताधिकार प्राप्त था। निर्वाचन आयोग की तरफ से जारी आंकड़ों के मुताबिक इन सीटों पर साल दो हज़ार उन्नीस में सड़सठ फीसदी वोट पड़े थे, यानी कि आठ प्रतिशत मतदान कम हुआ। इस हिसाब से साल दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में आठ फीसदी वोटिंग कम है। पहले चरण में छह लोकसभा क्षेत्रों के मुकाबले दूसरे चरण की छह सीटों पर भी मतदान नौ दशमलव तीन तीन फीसदी कम हुआ है। दूसरे चरण में होशंगाबाद सीट पर सबसे ज्यादा अड़सठ फीसदी मतदान हुआ। वहीं रीवा में अड़तालीस फीसदी वोट पड़े, सतना में इकसठ और टीकमगढ़ में उनसठ और खजुराहो में भी उनसठ फीसदी और दमोह में छप्पन फीसदी मतदान हुआ। पहले चरण के चुनाव में जबलपुर, छिंदवाड़ा, बालाघाट, मंडला, सीधी और शहडोल लोकसभा सीटों पर साल दो हज़ार उन्नीस की तुलना में सात प्रतिशत कम वोटिंग हुई थी। वहीं साल दो हज़ार उन्नीस में मध्य प्रदेश का मतदान प्रतिशत इकहत्तर फीसदी था। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में टीकमगढ़ सीट पर छियासठ फीसदी, खजुराहो सीट पर अड़सठ फीसदी, सतना सीट पर सत्तर फीसदी, दमोह सीट पर पैंसठ फीसदी और रीवा सीट पर साठ फीसदी और होशंगाबाद सीट पर चौहत्तर फीसदी मतदान हुआ था। देखिए, यहाँ पर सबसे ज्यादा चर्चा जो है वो खजुराहो की हो रही है। दूसरे चरण में सबकी नजरें खजुराहो सीट पर विशेष रूप से टिकी हुई थी। खजुराहो से बी जे पी प्रदेश अध्यक्ष और मौजूदा सांसद विष्णुदत्त शर्मा चुनावी मैदान में थे। कांग्रेस ने खजुराहो की सीट गठबंधन साथी समाजवादी पार्टी के लिए छोड़ दी थी, लेकिन सपा प्रत्याशी मीरा यादव का नामांकन निरस्त हो गया था। अब ऐसे विपक्षी गठबंधन इंडिया की ओर से ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक के प्रत्याशी आर बी प्रजापति को समर्थन देने की घोषणा की गई थी। इसके अलावा टीकमगढ़ से केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र खटीक, सतना से वर्तमान सांसद गणेश सिंह, होशंगाबाद से सबसे धनी कैंडिडेट संजय शर्मा की किस्मत का भी फैसला दूसरे चरण की वोटिंग के दौरान ई वी एम में कैद हो गया। वर्तमान में इन सभी छह सीटों पर बी जे पी का कब्जा है। अब कम वोटिंग ने राज्य की दोनों प्रमुख पार्टी बी जे पी और कांग्रेस को डरा दिया। खासकर दूसरे चरण में महिलाओं का वोट प्रतिशत पिछले चुनाव के मुकाबले ग्यारह फीसदी घटा है। इस बार पुरुष के बजाय महिला वोटर में दस फीसदी तक कमी हुई है। मध्य प्रदेश के वरिष्ठ जो लोग हैं वो कहते हैं कि वोटिंग घटने की दो तीन प्रमुख वजह हो सकती है। उनका कहना है कि शुक्रवार छब्बीस अप्रैल को खूब शादियां थी, इसके अलावा तापमान भी चालीस डिग्री था। वो कहते हैं कि लाडली बहन योजना जैसे किसी प्रभावशाली चुनावी रेवड़ी का लालच न होना भी मतदान में कमी की बड़ी वजह हो सकती है। तो ये तो बात हो गई मध्य प्रदेश की, लेकिन इसके अलावा अगर हम बात करें अट्ठासी सीटों की जहां पर दूसरे चरण में मतदान हुआ, वोटिंग प्रतिशत कम रहा है कुछ राज्यों का, जो कि चिंता का विषय कहीं ना कहीं बन रहा है। अठारहवीं लोकसभा चुनाव में पहले चरण का मतदान भी फीका रहा था। फीका इसलिए क्योंकि ये लगभग सभी जगह पिछली लोकसभा के मतदान प्रतिशत से दस प्रतिशत कम रहा था। अलग अलग राजनीतिक पार्टियां, नेता, कार्यकर्ता, आम आदमी पार्टी आम आदमी भी इसका मतदान प्रतिशत पर अपना अपना अंदाजा लगा रहे थे। कोई ये कह रहा था कि इसका मतदान से भाजपा को नुकसान हो सकता है। कम मतदान का सबसे अहम तर्क ये माना जा रहा था कि पिछली बार लोकसभा चुनाव का परिणाम लगभग तय माना जा रहा है, इसलिए लोगों में कोई उत्साह नहीं है और यही वजह है कि मतदान कम है। कम वोटिंग परसेंट से भाजपा के गलियारों में चिंता जरूर नजर आ रही है। हालांकि लगता नहीं है कि इसमें किसी पार्टी का बड़ा नुकसान या किसी को फायदा हो सकता है। वैसे भी अब वोट देने का ट्रेंड काफी बदल चुका है। पहले गांव के गांव किसी एक पार्टी को वोट डालने आते थे, पूरा परिवार किसी एक ही पार्टी को वोट दिया करता था। अब ऐसा है नहीं है। भाई भाई, पति पत्नी भी अलग अलग राजनीतिक दलों को वोट देते हैं। यही वजह है कि पिछले वोट परसेंट से चुनाव परिणाम का सटीक अंदाजा लग जाता है।
लेकिन अब मत का बिखराव इतना ज्यादा हो चुका है कि अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है। हाँ, इतना जरूर कहा जा सकता है कि चुनाव या मतदान को लेकर लोगों में किसी तरह का उत्साह है नहीं। उत्साह नहीं है, इसका मतलब ये है कि दो हज़ार चौदह दो हज़ार उन्नीस की तरह कोई लहर इस बार है नहीं। कुछ विशेषज्ञ और विश्लेषक ये जरूर कह रहे हैं कि कांग्रेस को बहुत ज्यादा मेहनत करनी थी, सही दिशा में प्रयास करने थे। अगर ऐसा होता तो परिणाम जो भी होता, लेकिन चुनाव मैदान में एक तरह का उत्साह जरूर आता। अफसोस है कि कांग्रेस ने उतनी मेहनत की नहीं जितनी वो कर सकती थी। आखिर लोकतंत्र का पर्व इस तरह फीका नहीं होना चाहिए। उत्साह की कमी ने पहले चरण के मतदान का ये रहस्य भी उजागर कर दिया कि इस बार युवाओं का मतदान प्रतिशत काफी कम रहा है और दूसरे मतदान ने भी, दूसरे चरण का जो मतदान है उसने भी ये प्रूफ कर दिया है। वैसे युवाओं को भाजपा और मोदी के पक्ष में माना जाता है। युवाओं के कम मतदान का मतलब ये है कि इस बार भाजपा जिन सीटों पर जीतेगी उन पर जीत का अंतर काफी कम रहने वाला है। तो कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है कि जैसे जैसे हम दूसरे से पहले से दूसरे चरण में, दूसरे से तीसरे चरण में जा जाने वाले हैं, वोटिंग परसेंट जो कम आ रहा है उसका आंकलन सटीकता के साथ नहीं हो पा रहा है, जो एक मुख्य वजह है। या हो सकती है कि इस बार जो लहर है वो नहीं है इसलिए उत्साह कम है, या फिर जो सख्ती है वो बहुत ज़्यादा है इस वजह से ऐसी कोई हो हल्ला नहीं नज़र आ रहा है, या फिर हो सकता है कि लोग परिवर्तन की आड़ में आगे बढ़ रहे हों और इसी वजह से मतदान प्रतिशत कम हो। और अन्य अपनी अपनी वजह भी हो सकती है, जैसे कुछ लोग कह रहे हैं कि तापमान ज़्यादा था, शादियां ज़्यादा थी, क्योंकि दोनों ही चरण ऐसे थे, ये भी वजह हो सकती है। खैर, अभी पांच चरण बाकी है, पांच चरण में देखते हैं कि वोटिंग परसेंट बढ़ता है या फिर पहले और दूसरे चरण की तरह ही नजर आता है। comment करके ज़रूर बताएं कि आपको क्या लगता है कि वोटिंग परसेंट कम क्यों है। मुद्दा देश का में आज के लिए इतना ही। अगले सप्ताह फिर लौटेंगे, किसी और मुद्दे पर बात करेंगे। धन्यवाद।